यह विसिकली आज सब जो हम लोगों का ऐडिया था पहला टेस्ट हम लोगों का आज होने जा रहा है लगभग चार साड़े चारसोर अचे पैस्ट में आज सामी लोग है कि वही बच्चे हैं जिनोंने प्रिवेस लिया है पिछले पंदरा दनों गए और पंदरा दनों में हम सब्सक्राइब करें चाहिए और हमें हमेशा तैयारी का आखलान करते रहना चाहिए लाश्ट में हम 15 करादेंगे तो अंतने कुछ हो नहीं पाएगा पहले दिन से हम चीजों को लेकर चलेंगे वही आपकी आत्रों का हिस्सा होगा और वही आपके लोगों से नर्माण में स अगर देखा जाए तो वास्तों में यह पेपर मॉडरेट कहा जाएगा जैसे मैंने कहा कि मतलब यह ना तो बहुत हलका है ना तो बहुत जटिल है और जैसा कहा गया है कि इसमें किसी गाइड से या किसी सस्ती उजगतर चीप मार्केटिस भी तो सस्ता बाजारी से इसमें कोछ से नहीं लिखे हैं मैजिम लोगों ने अपने पोर्शन स्वयम लिखे हैं और इस तरह से कहीं भी ऐसा नहीं लिखा है कि एक्जाम चैप्टर खत्म होने के बाद ही टेस्ट होना चाहिए हम इस पर वर्क आउट कर सके जो वहते हैं उसका निदानात्मक उप्चार का एक सिस्टम होता है तो यह बहुत उर्जा के साथ हमने किसी तफाक से आयसायोग से नहीं सुरू किया गया है यह सेरीज हमने उर्जा के साथ सुरू किया है और इसमें हम कम सकम 15 मेगा प्रेक्ट परिछा के पैटन से करिए और परिछा के पैटन से रूबरू कराना भी हमारी accountability है और इसमें हमने पहले दिन से आपको कहा था कि हम थोड़ा सा जैसे ही process करेंगे हम को पहले तो test में involve करेंगे हम आपको exam का standard nature और उस को difficulty लेवeras उसको समझाएंगे इसी का पार्ट है जैसे अभी रवी सर्न ने कहा कि जितने अभी पंदरा दिनों के दोरान एड्मीशन हुए हैं जो चार सो पां सो बच्चे यहां पर आए हैं मुझे लगता है कि 70% हमारी एटेंडेंस है 30% तो नहीं है लेकिन 70% एटेंडेंस चार सो बच किया है और टेस्ट को हमने प्रापर प्लान किया है सर लोगों ने टेस्ट का अस्तर बता दिया हम सब लोग अपनी निगरानी में अपनी जानकारी में टेस्ट के सभी प्रस्णों को त्यार कर रहे हैं और हमारा बस उद्देश से ए है कि जो प्रेसर आप एक्जाम हाल में करते हैं जब परिछा के दोरान अचानक से फेस करते हैं उस को अभी से ही आप फेस करिए उसको इलिमेट करिए अपने प्रच ज्यादा-ज्यादा सही करने की कोशिस करिए अपने मार्क्स को इंप्रूब करिए it अच्छे सबनी त्यारियों को कंटीन्यू करें यही हमारा कमिटमेंट है यह हमारी प्रिद्बत दिता है देखिए हम यह यह आपर एक और संदेश देना चाहते हैं यह हमारा ओफलाइन टेस्ट को भी हम उतने ही डिसिप्लिन से कर रहे हैं जितना हम लोग ओनलाइन टेस्ट क अपलोड करने चल लहां और ऑफलाइन को भी हम हर सब्ता है अब्र यह करांगे हमारी योजना है और सभी प्रियाग राज और आजपास के विध्यारतियों के लिए पुरी उत्तर प्रिद्विद्द्रेश के लिए एक सूचना में देदू यहां पर पहली बार हम लोग ने लिखा आ है, तीन अक्टूबर प्राता 7 बजे़े से हम लोग सलोरी ब्रांच में बैच परारम कर रहा है, सलोरी के सवी सदस्चों के लिए मैं सोचना पहली बार प्रेसित कर रहा हूँ, इस माध्यम से, सलोरी ब्राइच में 3 अक्टूबर को सुबए साथ वजे से हम लोग बैच प्रारम करना है जिसके सोचना है मोर देंगे और अल्लाप पुर ब्राइच में भी अती सीक्र हम आपको बैच लेकर आ रहा है और इस commitment के साथ लेकर आ रहे हैं कि जो टीम के सदस साथ बैठे हैं, वही टीम के सदस साथ को पढ़ाएंगे, जो विवस्ता एक ब्रांच में है, वही विवस्ता सभी ब्रांच में होगी, इसी अनुसासन से जब आपका सलोरी ब्रांच में टेस्ट होगा, तो हम सभी लोग व पब्रदेश के सभी अभ्यर्दि I'll को जोड़ना चाहे रहा हूं, जाहे वहां से हमारे वीडियो को दिख रहे हूं, जाहे आप अपने जिले से हमारे वीडियो को देख रहे हैं आगे हम आपको यह सुगदा भी देंगे कि कंटेंट को हम आपके पास तक कैसे पहुंचा है हम ज्याद से ज्यादा रीच आपको कैसे थैं हम लोग इसी में प्रयास करना है हमारे दो जीएस के साथ यॉर्वेट है आदाड़ यह सतीसतर है ग मेहनत की है और आपके सामने ऐसे पिष्णों को हम लोगों ने रखा है जिसको बार बार आयोग आपसे पूचता है ठीक है बिलकुल निसुर के टेस्ट पेपर है मैं आपसे हमेशा एक बात कहता हूं क्लास में के क्लास रूम और एक्जामनेशन हाल में अंतर होता है जो आपके अंदर नहों और आप अच्छे से इमांदारी के साथ अच्छे नंबरों के साथ पास हो सके तो अनंत सुब कामना है अंगली बार और अच्छे से जो सदस नहीं जोड़े हैं जरूर जोड़िएगा निश्चत तोर पर आपको इससे फायदा होगा सतीस्तर बहुत अनभवी है और प्रियाग राज में उन्होंने बहुत लंबा समय बिताया है और उनका पढ़ाने का जो अनभव है बहुत जवरजस्त है सतीस्तर का और हम सब लोगों में सीनियर भी है सतीस्तर मैं सतीस्तर से यह जानना चाहूँगा कि सर आज उन्होंने ट सर से चाहूंगा कि अपने अन्वहों के आधार पर और संस्था कैसा काम कर लिए थोड़ा सब बच्चों को मार्ग दरसित करें और जो है इस बारे में जो है अपने विचार रहे हैं अधर इसे तीस सर बच्चों देखिए जो क्वेशन का अस्तर है यह आप सभी लोगों को मा करेंगे तो इससे हम लोगों को भी थोड़ा सा आकलन करने का यह मौका मिलेगा कि जो हम लोग पढ़ा रहे हैं उसके अनुसार आउट-पुट मिल ला है कि नहीं मिल ला है साथ ही आने वाले समय में हम लोगों को आप लोगों के साथ कितना मेनत करना होगा इस बात का भी पता चलेगा कि हम लोगों ने क्या उपलगधी हासिल की है ठीक है बच्चो तो बहुत ज्यादा समय नहीं है आप लोग इमानदारी के साथ पेपर को दीजिएगा जैसे कि एक्जाम हाल में बैठ के देते हैं वही सेम कंडिशन उसी सेम स्टाइल से दीजिएगा और उसके बाद फिर आंकलन करने के बहुत अच्छा मौका मिलेगा कि आपने कितना एची पी आए थैंक्यू सो मच हम प्रतेक सनिवार को अपने सभी बैच में इस पिरकिरिया को फॉलो करने जा रहे हैं और अ लचमी बैंच सलोरी बैंच स्वागत करता हूं लचमी बैंच उसलोरी बैंच आंफ अपर मोग कर सकते हैं मैं और विश्थच सूचना आपको दे दूंगा अल्लापुर्व रांच हम 15 अक्टूबर तक आउन कर देंगे, गर आप अल्लापुर में रहते हैं तो बिलकुल रेलेक्स रहें और थोड़ा सा इंतिजार करिए, ऐसे काम नहीं करना है कि मतब जल्लबाजी में सारे काम, बहुत बिवस्तित काम करने की सुरूर से यादत रही है, बहुत मजबूती से और विवस्तित रूप से, कंटेंट से, पढ़ाने से, अपनी प्रिजेंस से, बहुत विवस्तित रूप से आपके समख से मौझूद रहेंगे, हम पूरी टीम की तरफ से, हम सभी सदस्यों की तरफ से आपको अनंत और आकस पर सुपकामना है, आप सफलों हमारे यही प्रियास है, खन्नवाद.